नमस्कार दोस्तों, vastu gyan में आपका स्वागत है। भूल कर भी पत्नी ना करे ये काम, अन्यथा पति हो जाएंगे गरीब। व्यक्ति अपने जीवन में धन प्राप्त करने के लिए बहुत ही ज्यादा प्रयास करता है, जिससे वह बहुत सारा पैसा कमा सके, परंतु इतनी मेहनत के बावजूद भी उसे मन मुताबिक सफलता प्राप्त नहीं हो पाती और वो सोच में पड़ जाता है कि मेरी इतनी मेहनत के बावजूद भी मेरे मन मुताबिक सफलता मुझे क्यों नहीं मिल पाती। ऐसा तभी होता है कि कहीं न कहीं कुछ गलतियां हमारे द्वारा हो ही जाती हैं। जाने अनजाने में हमारे घर में कुछ ऐसी गलतियां होती हैं जिसकी वजह से हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी एक दूसरे से अच्छा व्यवहार करें और दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर के चलें, क्योंकि पति पत्नी एक गाड़ी के दो पहिए होते हैं। पति पत्नी एक दूसरे के कर्मों को आपस में ही मिल भोग कर बांटते हैं, क्योंकि विवाह के बाद पत्नी का भाग्य पति के साथ जुड़ जाता है। पत्नी के अच्छे कर्म या पति के अच्छे कर्म दोनों के ही भोगने पड़ते हैं। यदि पति कुछ बुरे कर्म करता है तो उसका फल भी पत्नी भोगती है, और यदि पत्नी कर्तव्य पूरी निष्ठा से नहीं निभाती है तो उसके उस कर्मों का फल भी पति को भोगना पड़ता है। अर्थात पत्नी यदि कोई गलती करती है तो उसका दुष्परिणाम पति को मिलेगा, और यदि पति कोई गलती करेगा तो उसका बुरा परिणाम पत्नी को भी प्राप्त होगा। आज हम आपको पत्नी के द्वारा की गई उन पांच गलतियों के बारे में बताने जा रहे हैं, क्योंकि पत्नी घर की लक्ष्मी होती है और लक्ष्मी के माध्यम से कोई ऐसे काम यदि गलत हो जाएं तो उनका बुरा परिणाम भी होता है, जो उनके पति को गरीब या कंगाल बना देती है और दरिद्रता घर में आ जाती है। पत्नी के द्वारा की गई पांच गलतियां कभी भी पति को धनवान और सुखी नहीं बनाती हैं। बता दें कि हर घर की स्त्रियों को सुबह जल्दी उठना चाहिए, सुबह ही अपने सभी कार्य पूर्ण करने चाहिए, परंतु जिस घर की स्त्री सुबह जल्दी नहीं उठती है और देर तक सोती रहती है, ऐसी स्त्रियों से माता लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है और इन स्त्रियों के पति कभी भी धनवान नहीं बन सकते हैं। दूसरी बात, स्त्रियों को हमेशा शांत स्वभाव का होना चाहिए और बातचीत के तरीके में शालीनता और सौम्यता होना चाहिए। परंतु यदि कोई स्त्री बोलचाल में अच्छी नहीं है और हमेशा वो बात करते समय गलत शब्द या कड़वे आवाज में बोलती रहती है, तो ऐसे में वो हमेशा घर में विवाद, लड़ाई झगड़ा और कलह का माहौल बनाकर रखती है, जिससे धन की देवी माता लक्ष्मी कभी भी उस घर में प्रवेश नहीं करती है। इसी की वजह से इस स्त्री के कारण पूरे परिवार को इसका कष्ट भोगना पड़ता है, क्योंकि जहाँ पर प्रसन्नता रहती है वहाँ पर ईश्वर का वास होता है, वहाँ पर प्रेम रहता है, सौहार्द रहता है। ऐसे घर में माता लक्ष्मी का निवास होता है। जिस घर की स्त्री ज्यादा भोजन खाती है, ऐसे घर में धन की देवी माता लक्ष्मी का वास नहीं होता है, जिसकी वजह से घर के सदस्यों को धन संबंधित परेशानियों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि स्त्रियों को ज्यादा भोजन नहीं करना चाहिए। ज्यादा भोजन करने के कारण उनकी सेहत में भी कमजोरी आएगी और माता माँ लक्ष्मी भी उनसे नाराज हो सकती है। जिस घर में साफ सफाई नहीं रहती है उस घर में धन की देवी माता लक्ष्मी का निवास नहीं होता है। माता माँ लक्ष्मी उस घर को छोड़कर चली जाती है। भोजन करने के पश्चात घर में जो झूठे बर्तनों का ढेर लगा कर रखती है, घर में बदबू आती रहती है, किचन में गंदगी फैलती रहती है और पूरे घर में इधर उधर गंदगी फैलती रहती है। जिस घर में हमेशा दुर्गंध आती है वहाँ पर माता लक्ष्मी कभी भी निवास नहीं करती है, उस घर को छोड़कर चली जाती है। जिस घर में पत्नियां रात को झूठे बर्तन छोड़कर सो जाती हैं, वे बर्तन उन्हें श्राप देते हैं और माँ लक्ष्मी उनके घर को छोड़कर हमेशा के लिए चली जाती है। तो घर में साफ सफाई रखें, झूठे बर्तनों का ढेर ना रखें। तुरंत भोजन के बाद उनकी साफ सफाई करना अनिवार्य होता है। घर को साफ सुथरा सुंदर बनाकर रखने से घर में हमेशा देवी देवताओं और माता लक्ष्मी का वास होता है। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।